नमस्कार सभी दोस्तों को, मैं ज्योति आप सभी का स्वागत करती हूँ study with jyoti YouTube channel में। देखिए, मैंने चला रखी है 200 क्वेश्चन की सीरीज़, जो 200 नहीं 2000 क्वेश्चन की सीरीज़, जो कि आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। डेली हम 200 क्वेश्चन कर रहे हैं और इन 2000 क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। एक वीडियो मैंने अपलोड कर दी है, जो जिसने भी नहीं देखी है वो देख सकता है इस वीडियो को, ठीक है। और ऐसे ही हम ये 2000 की सीरीज़ कंप्लीट करेंगे और जारी रखेंगे इसको ऐसे ही डेली के डेली वीडियो अपलोड करके। तो चलिए आज के क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं हम। आपसे एक रिक्वेस्ट है, जिसने भी अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही नई वीडियो आपको मिलती रहेगी, नई नई वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। यौगंधरायण ने वासुदत्ता को किस नाम से छिपाया था? यौगंधरायण ये कि ये स्वपन स्वपन वासुदत्तम चला हुआ है हमारा पिछला वीडियो, जिसने नहीं देखी है तो उसको देख सकते हैं, ठीक है। उसमें यौगंधरायण है मंत्री और उसमें वासुदत्ता की कहानी है। तो वासुदत्ता को कहाँ छिपाया था उन्होंने? छिपाया था अवंतिका में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, अग्नि की घटना हुई थी, अग्नि की घटना को कहाँ पर हुई थी? लावाणक ग्राम में हुई थी। अगला प्रश्न है, अपाद है पद संतानो गद्यम गद्य लक्षण किसने बताया है? यह गद्य लक्षण बताया है दंडी ने, ठीक है। ये पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन, तो आप इनको याद रखिए इन सभी को। वृत्तबंधोच्छितम गद्यम किसके द्वारा कहा गया है? ये कहा गया है विश्वनाथ जी के द्वारा। अगला प्रश्न हमारा है, ओजस्मास भूयस्त्व त्वम एतद् गद्यस्य लक्षणम किस ग्रंथ में प्राप्त होता है? यह होता है काव्यादर्श में। काव्यादर्श किसके द्वारा लिखा है? दंडी के द्वारा लिखा गया है। गद्य काव्य मुख्य रूप से कितने भागों में विभाजित है? गद्य काव्य विभाजित है दो काव्यों में, दो भागों में, सॉरी दो भागों में विभाजित है गद्य काव्य। बाणभट्ट द्वारा लिखित हर्षचरितम का नायक कौन है? तो हर्षचरित का नायक है हर्षवर्धन, ठीक है, हर्षवर्धन है। देखिए इसमें हर्षचरितम एक अलग है, ये आख्यायिका ग्रंथ है और श्री हर्ष ने नैषध चरितम लिखी है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, बाणभट्ट ने कादम्बरी में किस शैली किस शैली का प्रयोग किया है? ये किया है पांचाली का प्रयोग, ठीक है। चंद्रापीड़ किसका पुत्र था? चंद्रापीड़ था तारापीड़, तारापीड़ का पुत्र, ठीक है। पुंडरीक किसका पुत्र था? पुंडरीक था किसका? श्वेत केतु का, ठीक है, श्वेत केतु का था। वैशंपायन किसका पुत्र था? वैशंपायन सुकनास का पुत्र। पुंडरीक किस पर आसक्त था? पुंडरीक था महाश्वेता पर आसक्त।
महाश्वेता का आश्रम था कहाँ पर? आच्छोद सरोवर पर, ठीक है। कादम्बरी किसकी पुत्री थी? कादम्बरी थी गंधर्वराज चित्ररथ की। तारापीड़ की राजधानी कहाँ थी? तारापीड़ की राजधानी कहाँ पर? उज्जैनी में। देखिए तारे उज्जवल होते हैं, ये ट्रिक है एक छोटी सी याद करने की इसको, ठीक है, किसी को याद नहीं होता। तारापीड़ की राजधानी उज्जैनी है, नहीं उज्जैनी से हो जाएगी उज्जवल। तारे क्या होते हैं? उज्जवल। तारे से तारापीड़, उज्जवल से उज्जैनी हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है, कादम्बरी की सहचरी कौन थी? कादम्बरी की सहचरी मदलेखा। बाणभट्ट कादम्बरी कथा का व्याख्यान किससे करवाता है? बाणभट्ट करवाता है व्याख्यान जाबाली ऋषि से। चंद्रापीड़ को देखकर कामाक्ष आसक्त कौन? चंद्रापीड़ को कामासक्त होती है कादम्बरी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, काम पीड़ा के कारण दिवंगत कौन हुआ? ये हुआ था पुंडरीक। शूद्रक पूर्व जन्म में कौन था? शूद्रक था चंद्रापीड़। अगला प्रश्न हमारा है, सुबंधु द्वारा लिखित वासुदत्ता का नामकरण किसके आधार पर, किसके आधार पर है? ये है नायिका के आधार पर। वासुदत्ता के नायक कंदर्प केतु का मित्र कौन था? कंदर्प केतु का मित्र था मकरंद, ठीक है। अगला प्रश्न है, वासुदत्ता कंदर्प केतु की खोज के लिए किसे भेजती है? ये भेजती है तमालिका को। वासुदत्ता कहाँ की राजकुमारी थी? वासुदत्ता थी पाटलिपुत्र की राजकुमारी। दंडी द्वारा लिखित दश कुमार चरितम का विशेष पात्र कौन है? विशेष पात्र है राजवाहन, ठीक है। दस कुमार चरितम में कौन है विशेष पात्र? राजवाहन है, जो कि नायक है। अगला प्रश्न हमारा है, राजवाहन के पिता कौन है? राजवाहन के पिता है राजहंस। दस कुमार चरितम में कितने उच्छ्वास है? दस कुमार चरितम में है आठ उच्छ्वास। राजवाहन और अवंती सुंदरी का विवाह किस उच्छ्वास में होता है? अवंती सुंदरी का विवाह होता है पांचवें उच्छ्वास में। अगला प्रश्न हमारा है, दंडी की प्रसिद्धि किस कारण से है? दंडी की प्रसिद्धि है पदलालित्य के कारण। अपहार वर्मा तथा उपहार वर्मा किसके पुत्र थे? प्रहार वर्मा के, ठीक है, प्रहार वर्मा के थे। राजहंस कहाँ का राजा था? राजहंस था मगध देश का राजा। अगला प्रश्न हमारा है, शिवराज विजय के लेखक पंडित अंबिका दत्त व्यास जी का जन्म स्थान कहाँ माना जाता है? ये माना जाता है जयपुर में, ठीक है। शिवराज विजय को किस रूप में मान्यता दी गई है? शिवराज विजय को मान्यता दी गई है प्रथम उपन्यास के रूप में। शिवराज विजय का नायक कौन है? नायक है शिवाजी। शिव, शिवाजी का मुख्य संघर्ष किसके साथ होता है? शिवाजी का मुख्य संघर्ष होता है औरंगजेब के साथ। शिवाजी ने बगनखे से किसको मारा था? बगनखे से मारा था शिवाजी ने किसको? अफल, अफजल खां को मारा था, अफजल खां को। शिवाजी को किसने बंधक बनाया था? शिवाजी को बंधक बनाया था जयसिंह, जयसिंह ने बनाया था, ठीक है।
अगला प्रश्न हमारा है, शिवाजी औरंगज़ेब की कैद से किस तरह मुक्त हुए? शिवाजी किस तरह मुक्त हुए थे? ये हुए थे फलों की टोकरी में बैठकर। कवि कवि नाम अगलद दर्पो नूनम वासुदत्तया से सुबंधु की प्रशस्ति किसने की है? ये बाणभट्ट ने की है, ठीक है। मुनिना भरतेन यह प्रयोगो भवतीषु अष्ट आश्रयो निबद्धः से भरत मुनि को भरत मुनि को किसने याद किया है? तो किसने याद किया? कालिदास जी ने किया है, ठीक है। बाण है कवि नाम यह चक्रवर्ती से बाण की प्रशंसा कौन करता है? सोढल जी करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, वाणी बा, बाणो बभुआ है, बाण के विषय में किसकी उक्ति है ये? ये है गोवर्धनाचार्य की, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, बाणस्तु पंचानन से बाण की काव्य शैली की प्रशस्ति किसने की है? बाण की काव्य शैली की प्रशस्ति की है चंद्रदेव ने, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, हर्षो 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 हृदय वस्ती पंच बाणस्तु बाण है से बाण की प्रशस्ति कौन करता है? ये करता है जयदेव, ठीक है। सुबंधु किसके सभा पंडित थे? सुबंधु थे किसी किसी के नहीं, किसी के नहीं थे। अगला प्रश्न हमारा है, गोष्ठी रूप गीता के लेखक कौन है? गोष्ठी रूप गीता के लेखक हैं श्रीधर भास्कर वर्णेकर जी। पंडित समाराव, पंडिता समाराव है, पंडिता समाराव की गद्य रचना कौन सी है? नहीं है, नहीं है, कौन सी नहीं है? मंदार मंजरी नहीं है। ये कथा मणिमाला पंडिता समाराव की है, कथा मुक्तावली भी है और विचित्र परिषद यात्रा, ठीक है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रबंध मंजरी के लेखक कौन है? प्रबंध मंजरी के लेखक हैं ऋषिकेश भट्टाचार्य जी। ऋषिकेश भट्टाचार्य जी क्या हैं? प्रबंध मंजरी कैसे कर सकते हैं? जो ऋषि होते हैं, ऋषि मुनि, वे सभी चीज़ों का प्रबंध कर लेते हैं। अगला प्रश्न है, कथा सरित सागर के लेखक कौन है? कथा सरित सागर के लेखक है सोमदेव जी। प्रबंध चिंतामणि के लेखक हैं, प्रबंध चिंतामणि के मेरुतुंग, ठीक है, मेरुतुंग है। विष्णु शर्मा ने पंचतंत्र की किस राजा के पुत्रों के लिए लिखा था? ये लिखा था अमर शक्ति के पुत्रों के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, पंचतंत्र के प्रथम तंत्र का नाम क्या है? पंचतंत्र के प्रथम तंत्र का नाम है मित्र भेद। देखिए प्रथम तो हो गया मित्र भेद, दूसरा है मित्र लाभ, मित्र लाभ, तीसरा है कौन सा है तीसरा? ये है काकू काकू ओलिकम, ठीक है, काकू उलुकियम, ठीक है। चौथे नंबर का कौन सा है? चौथे नंबर का है मित्र, एक मिनट, ये है लब्ध प्रणास। देखिए साइड में लिखे हुए हैं ये मित्र भेद पहला है, एक मिनट, मित्र भेद पहला पहला है जिसको मित्र लाभ भी कहा जाता है, मित्र संप्राप्ति कहा जाता है। दूसरा भी मित्र संप्राप्ति, तीसरा है संधि विच्छेद भी या फिर काकुलिकम, और जो चौथा है वो है लब्ध प्रणास, और पांचवा अपरीक्षित। ठीक है, ये पूछे जाते हैं। अब HTET में भी पूछा गया था ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन पे हम चलते हैं। अगले क्वेश्चन पे, नकुल ब्राह्मणी कथा किस तंत्र में है? नकुल ब्राह्मणी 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 की कथा किस में है? यह अपरीक्षित कारकम नामक तंत्र में। वानर मकर कथा किस में है? किस तंत्र में कही गई है? वानर मकर कथा कही गई है लब्ध प्रणास में। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, हितोपदेश को कितने परिच्छेदों में बांटा गया है? हितोपदेश को बांटा गया है चार परिच्छेदों में। इसके भी चार परिच्छेद हैं। एक एक पहला है मित्रलाभ, दूसरा है सुहृत भेद, और चौथा है विग्रह, पांचवा है संधि। ठीक है, हितोपदेश का प्रथम परिच्छेद किस नाम से है? पहला हमने बता दिया मित्र लाभ है। ठीक है, दूसरा है सुहृद भेद, दूसरा, तीसरा है विग्रह, चौथा है संधि। ठीक है, अगला है क्वेश्चन हमारा, नारायण पंडित ने हितोपदेश किस किस राजा के पुत्रों के लिए लिखा था? नारायण पंडित ने हितोपदेश लिखा था, ये किसके? सुदर्शन के पुत्रों के लिए। शुक सप्तति के का लेखक कौन है? शुक सप्तति का लेखक है चिंतामणि भट्ट। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, वेताल पंचविंशति ही का लेखक कौन है? ये है शिवदास जी। ठीक है, वेताल पंचविंशति के लेखक शिवदास हैं। सिंहासन द्वात्रिंशिका का लेखक कौन है? सिंहासन द्वात्रिंशिका का लेखक है क्षेमकर। महाकाव्य खंड काव्य माना जाता है यदि उसमें सात सर्ग हों। देखिए उसमें आठ सर्ग होंगे तब तो वो कहा जाएगा महाकाव्य, लेकिन उसमें अगर सात सर्ग होंगे तो वो क्या कहा जाएगा? खंड काव्य कहा जाएगा। ठीक है, इसलिए महाकाव्य खंड काव्य माना जाता है यदि उसमें सात सर्ग हों तो। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, महाकाव्य का प्रारंभ किससे होता है? महाकाव्य का प्रारंभ होता है मंगलाचरण से, और नाटक का पूछे तो नांदी से होता है। ठीक है, और महाकाव्य का मंगलाचरण से। महाकाव्य के सर्गांत में क्या होता है? महाकाव्य के सर्गांत में होता है, सर्ग के अंत में अग्रिम कथा की सूचना होती है। यानी जब सर्ग समाप्त होने वाला होता है तो अगले सर्ग की उसमें सूचना दी जाती है अंतिम अंत में। महाकाव्य का नामकरण किसके नाम पर नहीं होता है? ये नहीं होता है रस के नाम पर, नायक के नाम पर भी हो सकता है, कथा वस्तु के आधार पर हो सकता है, कवि के नाम पर हो सकता है, लेकिन रस के आधार पर नहीं हो सकता। आंसर ये होगा। महाकाव्य में कौन सा रस प्रधान नहीं होता? देखिए महाकाव्य में रस प्रधान नहीं होता है, करुण रस। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है, आदि काव्य रामायण में कितने कांड है? ये कांड है सात। ठीक है, पाणिनि द्वारा रचित महाकाव्य कौन सा माना जाता है? ये माना जाता है जाम्बवती विजयम। अगला प्रश्न देख लेते हैं, वररुचि द्वारा लिखित काव्य कौन सा है? यह स्वर्गारोहण महाकाव्यम, ठीक है, स्वर्गारोहण काव्यम ये वररुचि के द्वारा लिखित है। रामायण पर आधारित काव्य निम्न में से कौन सा नहीं है? कौन सा नहीं है? बाल भारतम। बाल भारतम महाभारत पर लिखा गया है, राजशेखर की, की रचना है ये, ठीक है। सेतुबंध, रघुवंश और रावणवधम ये है रामायण पर आधारित। महाभारत पर आधारित काव्य कौन सा है? महाभारत पर आधारित काव्य कौन सा है? नैषधीय चरितम, ठीक है। रामायण पर है आश्चर्य आश्चर्य चूड़ामणि जो है रामायण पर है, राघव पांडवीयम भी रामायण पर और राघव नैषधीयम भी क्या है? रामायण पर है। और नैषध चरितम महाभारत पर रचे गए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, कालिदास द्वारा रचित रघुवंश में कितने सर्ग हैं? कालिदास द्वारा रचित रघुवंश में कितने सर्ग हैं? उन्नीस सर्ग हैं। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, रघुवंश में कालिदास ने किस वंश के राजाओं का वर्णन किया है? तो किस वंश के राजाओं का वर्णन किया है? ये किया है सूर्यवंशी राजाओं का, ठीक है। रघुवंश में। महाभारत में कौन से का मिलता है? चंद्रवंशियों का वर्णन मिलता है। रामायण में मिलता है सूर्यवंशियों का, ठीक है। रघुवंश के मंगलाचरण में किस देवता की स्तुति की गई है? रघुवंश के मंगलाचरण में शिव पार्वती की स्तुति की गई है। दिलीप ने कौन सी गाय की सेवा की थी? नंदिनी गाय की, जो कि कामधेनु की पुत्री थी। रघुवंश का मुख्य रस कौन सा है? रघुवंश का मुख्य रस है शांत रस। रघुवंश के अंत में किस राजा का वर्णन है? रघुवंश के अंत में अग्निवर्ण नामक राजा का वर्णन कहा गया है। नंदिनी दिलीप की परीक्षा कौन से दिन लेती है? नंदिनी लेती है बाईसवें दिन, ठीक है। इक्कीस दिन उसकी सेवा करता है और बाईसवें दिन उसकी परीक्षा ली जाती है, ठीक है, दिलीप राजा की। अगला प्रश्न हमारा है, इंदुमती का स्वयंवर कौन से सर्ग में होता है? ये होता है छठे सर्ग में। रघुवंश में राम का वर्णन किस सर्ग में किया गया है? ये किया गया है नौवें सर्ग में। रघुवंश में राम का वर्णन नौवें सर्ग में मिलता है। कौत्स चौदह करोड़ मुद्रा याचना हेतु किस सर्ग में आता है? कौत्स यानी चौदह करोड़ मुद्रा की याचना करने आता है, वो कौन से सर्ग में आता है? पांचवें सर्ग में आता है। कालिदास ने अठारहवें सर्ग में कितने राजाओं का वर्णन किया है? अठारहवें सर्ग में किया है इक्कीस राजाओं का वर्णन, ठीक है। रघुवंश रघुवंश की प्रसिद्ध टीका किसके द्वारा लिखी गई है? रघुवंश की प्रसिद्ध टीका लिखी गई है मल्लीनाथ जी के द्वारा। कुमार संभवम का नायक कौन है? ये है शिव जी। शिव जी क्या है? कुमार संभव के नायक बताए गए हैं। पार्वती की एक मिनट, पार्वती की तपस्या की परीक्षा किस सर्ग में है? पार्वती की तपस्या की परीक्षा है पांचवें सर्ग में। शिव पार्वती के विवाह का प्रस्ताव लेकर हिमालय के पास कौन गया था? कौन गया था? सप्तऋषि गए थे।
रति विलाप किस सर्ग में वर्णित है? रति विलाप है चौथे सर्ग में वर्णित। हिमालय की पत्नी का नाम था मैना। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। शिव पार्वती का विवाह किस सर्ग में होता है? शिव पार्वती का विवाह होता है सातवें सर्ग में। कार्तिकेय का जन्म किस सर्ग में का, कालिदास ने किया है? कार्तिकेय का जन्म किया है दसवें सर्ग में। ठीक है, ब्रह्मदेव ने तारकासुर वध के लिए किसे सेनापति बनाने का निर्देश दिया था? ब्रह्मदेव ने तारकासुर वध के लिए किसे सेनापति बनाने का निर्देश दिया था? कार्तिकेय को। तारकासुर का वध किस सर्ग में दिखाया गया है? ये दिखाया गया सत्रहवें सर्ग में। कालिदास द्वारा अश्लील चित्र वर्णन किस सर्ग में है जिसके कारण कालिदास कुष्ठ रोगी हो गए थे? ये आठवें सर्ग में है। अगला प्रश्न है, भारवी के पिता का नाम था, भारवी, भारवी के पिता का क्या नाम था? ये था श्रीधर। इनकी माता का नाम सुशीला और पिता का श्रीधर। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारवी किस वैशिष्ट्य के लिए प्रसिद्ध थे? किस वैशिष्ट्य के लिए? अर्थ गौरव के लिए। अगला प्रश्न है, किरात वेशधारी कौन थे? किरात वेशधारी शिव थे। किरात अर्जुनियम का प्रारंभ किस शब्द से होता है? श्री शब्द से होता है। अगला प्रश्न है, पाशुपत अस्त्र प्राप्ति के लिए अर्जुन कहाँ जाता है? पाशुपत अस्त्र की प्राप्ति के लिए अर्जुन हिमालय जाता है। भारवी को किस दूसरे नाम से जाना जाता है? भारवी को दूसरे नाम से जाना जाता है आतपत्र के नाम से। ठीक है, किरातार्जुनीयम की कथा वस्तु महाभारत के किस पर्व से ली गई है? किरातार्जुनीयम की जो कथा वस्तु है महाभारत के वन पर्व से ली गई है। किरातार्जुनीयम में शिव और शिव अर्जुन का युद्ध किस सर्ग में होता है? किस सर्ग में होता है ये? ये होता है पंद्रहवें सर्ग में। अगला है, शिव किरातार्जुन में शिव अर्जुन का युद्ध किस सर्ग में है? पंद्रहवें सर्ग में। किरातार्जुनीयम में कवि ने किस सर्ग में सर्वाधिक छंदों का प्रयोग किया है? तो पांचवें सर्ग में सर्वाधिक छंदों का प्रयोग किया है। अगला क्वेश्चन हमारा है, चित्रालंकार तथा एकाक्षरी श्लोकों का प्रयोग भारवी ने किस सर्ग में सर्वाधिक किया है? तो ये किया है पंद्रहवें। चित्रालंकार पूछ सकते हैं कि कौन सा जो सर्ग है किरातार्जुन में कौन से सर्ग को चित्रालंकार कहा जाता है? तो ये पंद्रहवें सर्ग को कहा जाता है। माघ का निवास स्थान कहाँ स्वीकार किया गया है, किया जाता है? ये भीनमाल गुजरात के थे माघ। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, शिशुपाल वधम में कितने सर्ग हैं? शिशुपाल वधम में सर्ग हैं बीस सर्ग। शिशुपाल वधम को किस समूह में रखा जाता है? ये रखा जाता है बृहदत्रयी में। शिशुपाल वधम का प्रेरणा स्रोत कौन सा पुराण है? प्रेरणा स्रोत है भागवत पुराण। शिशुपाल वधम का नायक कौन है? ये है श्री कृष्ण जी। युधिष्ठिर द्वारा किस यज्ञ का आयोजन किया गया था? युधिष्ठिर के द्वारा राजसूय यज्ञ का प्रारंभिक आयोजन किया गया था। राजसूय यज्ञ के आयोजन का वर्णन किस सर्ग में है? चौदहवें सर्ग में है। अगला प्रश्न है, शिशुपाल के वध का वर्णन है किस सर्ग में है? ये है बीसवें सर्ग में। बीस सर्ग हैं टोटल, तो बीसवें सर्ग में इसका शिशुपाल का वध किया जाता है। माघ ने किस सर्ग में एकाक्षर, द्वयक्षर और चित्रालंकार का प्रयोग किया है? ये उन्नीसवें सर्ग में किया है। माघ की घंटा माघ उपाधि का कारण कौन सा काव्य वैशिष्ट्य है? यह उपमा के कारण इनको घंटा माघ कहा गया है। अगला प्रश्न देख लीजिए, माघ ने आयुर्वेद ज्ञान का प्रयोग किस सर्ग में किया है? ये किया है दूसरे सर्ग में। माघ ने विष्णु के अवतारों का वर्णन किया किस सर्ग में किया है? चौदहवें सर्ग में किया है। भट्टी काव्य में कितने सर्ग हैं? भट्टी काव्य में बाईस सर्ग हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, भट्टी ने एक सर्ग में एक ही लकार प्रयोग से वैदुष्य को किन किन सर्गों में दिखाया है? ये दिखाया है चौदह से बाईस सर्गों में, ठीक है। रामायण के सुंदरकांड का वर्णन किस सर्ग में भट्टी ने किया है? रामायण के सुंदरकांड का वर्णन किस सर्ग में किया गया है? दसवें सर्ग में। तीन सौ अट्ठारह क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। तो आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिए, अच्छे प्रश्न हैं। तो चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। भाषा सम का प्रयोग भट्टी काव्य में किया किस सर्ग में मिलता है? भाषा सम का प्रयोग भट्टी काव्य में किस सर्ग में मिलता है? ये तेरहवें सर्ग में मिलता है, ठीक है। कारक संबंधी नियमों का प्रयोग किन सर्गों में मिलता है? ये मिलता है छः से नौ, नौवें सर्ग तक सर्ग तक मिलता है। अगला प्रश्न है, श्री हर्ष श्री हर्ष का आश्रयदाता कौन था? श्री हर्ष का आश्रयदाता था जयचंद्र। नैषधीय चरितम में कितने सर्ग हैं? बाईस सर्ग हैं। नैषध का अंगी रस कौन सा है? श्रृंगार रस है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, श्री हर्ष ने अपनी कृति में किस दर्शन का समर्थन किया है? इसे ये किया उन्होंने अद्वैतवाद का, जो कि अद्वैतवाद किसका शंकराचार्य ने दिया है मत ये, और श्री हर्ष ने इस कृति में अपनी कृति में इसका समर्थन किया अद्वैतवाद का, ठीक है। दमयंती के पिता का नाम क्या था? दमयंती के पिता का नाम था भीम भीमसेन। नैषध में सर्वाधिक श्लोक किस सर्ग में है? नैषध चरितम जो है उसमें सबसे ज़्यादा श्लोक कौन से सर्ग में है? सत्रहवें सर्ग में, ठीक है, सत्रहवें सर्ग में है। अगला प्रश्न है, नल दमयंती के विवाह संस्कार का वर्णन किस सर्ग में मिलता है? तो ये मिलता है सोलहवें सर्ग में। चार्वाक सिद्धांतों का खंडन श्रीहर्ष ने किस सर्ग में किया है? ये सत्रहवें सर्ग में किया है। आर्फेक्ट ने अपनी पुस्तक संस्कृत ग्रंथों की बृहत सूची में नैषध की कितनी टीकाओं का उल्लेख किया है? तो ये किया है तेईस टीकाओं का, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, नैषधीय चरितम की टीकाओं में मल्लीनाथ की कौन सी टीका है? तो नैषध पर तेईस टीकाओं का वर्णन किया गया है, तो उनमें से मल्लीनाथ की टीका है जीवातु नामक टीका।
श्री हर्ष ने किस रीति का प्रयोग नैषध में किया है? तो ये वैदर्भी रीति का प्रयोग श्री हर्ष ने किया है। ठीक है, अगला प्रश्न हम कर लेते हैं, देख लेते हैं। नव शशांक चरितम में कितने सर्ग हैं? नव शशांक चरितम में है अठारह सर्ग। नव शशांक में किस राजा का वर्णन किया गया है? नव शशांक में सिंधुराज राजा का वर्णन किया गया है। विक्रमांक देव चरितम में कितने सर्ग हैं? विक्रमांक देव चरितम में अठारह सर्ग हैं। नव शशांक चरितम में भी है अठारह सर्ग, विक्रमांक देव चरितम में भी अठारह सर्ग, किराता अर्जुनी में भी अठारह सर्ग हैं। अगला प्रश्न हमारा है, विक्रमांक देवचरितम में कितने सॉरी किस राजवंश का उल्लेख किया गया है? तो चालुक्य वंश का वर्णन किया गया है। ठीक है, चालुक्य वंश का वर्णन किया गया है विक्रमांक देवचरितम में। विक्रमांक देवचरितम का वैशिष्ट्य क्या है? वैशिष्ट्य है वक्रोक्ति। अगला प्रश्न है, राजतरंगिणी के लेखक कल्हण का जन्म स्थान कहाँ है? यह है कश्मीर के, कश्मीर के। कल्हण ने राजतरंगिणी किसकी प्रेरणा से लिखी थी? अतनक दत्त के प्रेरणा से। ठीक है, अतनक दत्त की प्रेरणा से। अगला प्रश्न है, राजतरंगिणी का लेखन कितने वर्षों में पूरा हुआ था? ये हुआ था तीन वर्षों में पूरा हुआ था राजतरंगिणी का लेखन। राजतरंगिणी में सर्वाधिक बड़ी तरंग कौन सी है? आठवीं तरंग सबसे बड़ी तरंग है। ठीक है, पौराणिक राजाओं का वर्णन किस किन सर्गों में है? पौराणिक जो राजाओं का वर्णन है एक से चार नाम चार तक सर्ग में है। ठीक है, अगला प्रश्न है, तारापीड़ के राज्य का वर्णन कल्हण ने किस तरंग में किया है? तो ये किया है चौथे सर्ग तरंग में। सोमपाल विलास किसकी रचना है? सोमपाल विलास है जलहण की। ठीक है, अगला प्रश्न है, कुमारपाल चरितम का लेखक कौन है? कुमारपाल चरितम का लेखक है हेमचंद्र। तीन सौ पैंतालीस के क्वेश्चन हमारा है, मथुरा विजयम, ये मथुरा है, मथुरा विजयम का लेखक कौन है? गंगा देवी। मेघदूत में कालिदास ने यक्ष का संदेश वाहक किसे बनाया है? तो ये बनाया मेघ को। ठीक है, अगला प्रश्न है, यक्ष को शाप किसने दिया था? यक्ष को शाप दिया था कुबेर ने। कुबेर कहाँ का राजा था? कुबेर था अलकापुरी का राजा। मेघदूत का उपजीव्य काव्य कौन सा? मेघदूत का उपजीव्य काव्य है ब्रह्मवैवर्त पुराण। ठीक है, ब्रह्मवैवर्त पुराण। मेघदूत में किसकी कथा का उल्लेख है? किसकी कथा का उल्लेख है? उदयन की कथा का उल्लेख है। अगला प्रश्न है हमारा, यक्ष अपने घर के सामने किस वृक्ष को बतलाता है? किसको बतलाता है? मंदार नामक वृक्ष उसके घर के सामने है, ये बताता है मेघ को।
ठीक है। यक्षिणी शापित दिनों की गणना किसके, किससे करती है? पुष्पों से करती है, ठीक है। पुष्पों को गिन गिन के अपने दिन गुजारती है। अगला प्रश्न है, मेघ के द्वारा यक्ष किस दिन आने का वायदा करता है? तो ये करता है देवोत्थानी एकादशी को, ठीक है। अगला प्रश्न है, अलका नगरी में राजमहल से किस दिशा में यक्ष का आवास संकेतित है? तो ये है उत्तर दिशा में संकेतित, अलकापुरी में, ठीक है। अलका नगरी जो है वह राजमहल से उत्तर दिशा में यक्ष का आवास है। मेघदूत पर अब तक कितनी टीकाएं लिखी जा चुकी हैं? तो ये लिखी जा चुकी हैं पचास टीकाएं। भास को किस राजा का सभापति माना जाता है? भास को माना जाता है उदयन का राजा का सभापति माना जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, विश्वनाथ किस राजा के राजकवि थे? विश्वनाथ थे कलिंग राज के राजकवि। बाणभट्ट किस राजा के राज्य आश्रित थे? हर्षवर्धन के। वल्लभी शिलालेख में श्रीधर श्रीधर सेन के साथ किस कवि का उल्लेख किया गया है? ये किया गया भट्टी का। भारवी यानी दामोदर किस राजा के सभा पंडित थे? ये थे विष्णुवर्धन के। राजशेखर को किस राजा का सभापति सॉरी सभा कवि बता बतलाया गया है? ये बतलाया गया है महेंद्र पाल को। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कौन सा है? प्रबोध चंद्रोदय। प्रबोध चंद्रोदय के लेखक श्री कृष्ण मिश्र किस राजा के सभा पंडित थे? ये थे कीर्तिवर्मन के, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। अगला प्रश्न हमारा है, हर विजय के लेखक रत्नाकर को किस राजा ने आश्रय दिया था? ये दिया था जयादित्य जी ने, ठीक है। और हर विजय में कितने सर्ग हैं? तो पचास सर्ग हैं ये, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, सूर्य शतकम का लेखक कौन है? सूर्य शतकम के लेखक हैं मयूर भट्ट। अगला प्रश्न हमारा है, चंडी शतकम के लेखक कौन है? बाणभट्ट जी हैं। अगला क्वेश्चन है, सौंदर्य लहरी किसकी रचना है? सौंदर्य लहरी है आदि गुरु शंकराचार्य जी की। कालिदास के आश्रयदाता कौन थे? कालिदास के आश्रयदाता थे विक्रमादित्य। दंडी किस राजा के सभा पंडित थे? दंडी थे रामवर्मन के सभा पंडित। वसंतगढ़ शिलालेख में किस कवि का उल्लेख मिलता है? ये मिलता है माघ का। अश्वघोष किस राजा के पंडित थे? ये थे किसके थे? कनिष्क के, ठीक है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, भवभूति यानी कि श्रीकंठ को किस राजा ने राज्य आश्रय दिया था? ये दिया था यशोवर्मन ने, ठीक है। मुरारी किसके सभा पंडित थे? मुरारी थे मा, मानधाता के, ठीक है। मुरारी सभा पंडित थे मानधाता के। दिल्ली स्वरो दिल्लीश्वरो वाज वा जगदीश्वरो वा मनोरथान पूरयितुम समर्थ है, किसकी रचना है, किसकी उक्ति है ये, किसकी उक्ति है ये? पंडित जगन्नाथ जी की। गद्य पद्यमयी वाणी चंपू इति अभिधीयते किसने कहा है? दंडी जी ने कहा है। अगला प्रश्न हमारा है, चंपू काव्य में प्रथम रचना किसे माना जाता है? ये माना जाता है नल चंपू को। ठीक है, नल चंपू को क्या माना जाता है? प्रथम चंपू काव्य माना जाता है, जो कि त्रिविक्रम भट्ट के द्वारा विरचित है। नल चंपू में कितने उच्छ्वास है? नल चंपू में उच्छ्वास है सात। अगला प्रश्न हमारा है, भोजराज कृत चंपू काव्य कौन सा है? भोजराज कृत चंपू काव्य रामायण चंपू है। अनंत भट्ट कृत भरत चंपू का प्रेरणा ग्रंथ कौन सा है? महाभारत। अगला प्रश्न है, गोपाल चंपू के लेखक कौन है? जीव गोस्वामी। सदाशिव शास्त्री मुसलगांवकर का चंपू कौन सा है? ये है सिंधे विजय विलास। ठीक है, सिंधे विजय विलास। अगला प्रश्न है, वैष्णवों पर तीक्ष्ण प्रहार किस चंपू में किया गया है? वैष्णवों पर तीक्ष्ण प्रहार किया गया है विश्व गुण आदर्श चंपू, जो कि वैकुंठाध्वरी द्वारा लिखित है। अगला है, किस चंपू में जैन धर्म के उपदेश वर्णित हैं? तो चंपू काव्य है जो जिसमें जैन धर्म के उपदेश लिखे गए, ये है यशस तिलक चंपू। ठीक है, यशस तिलक चंपू। भाषा वर्गीकरण कितने विभागों में किया गया है? भाषा वर्गीकरण किया गया है दो भागों में, आकृतिमूलक और पारिवारिक पारिवारिक वर्गीकरण। ठीक है, पारिवारिक। ठीक है, अगला देख लेते हैं प्रश्न हम थ्री एट फोर है, तीन सौ चौरासी का। भाषाओं के पारिवारिक वर्गीकरण में संस्कृत किस वर्ग में आती है? संस्कृत आती है भारोपीय वर्गीकरण में। भारोपीय परिवार की भाषाओं की, की विशेषता नहीं है, विशेषता नहीं है, अश्लिष्ट नहीं है। ठीक है, श्लिष्ट योगात्मक, प्रकृति प्रत्यात्मकता, सभास अभिरुचि, ये सब हैं, नहीं है तो अश्लिष्ट नहीं है। भाषा परिवर्तन के आंतरिक कारणों में यह नहीं आता। क्या नहीं आता है? भौगोलिक नहीं आता, भौगोलिक आता है बाह्य कारणों में। ठीक है, बलाघात, प्रयत्न लाघव, व्यक्तिगत भिन्नता, ये सब क्या आते हैं? आंतरिक आंतरिक कारणों में आते हैं। भाषा परिवर्तन के बाह्य कारणों में यह नहीं आता। कौन नहीं आता? प्रयोगाधिक्य। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, ध्वनियों के आभ्यंतर प्रयत्न कितने होते हैं? ध्वनियों के आभ्यंतर प्रयत्न होते हैं पांच। कौन कौन से होते हैं? देखिए, स्पृष्ट, ईषत् स्पृष्ट, विवृत, ईषत् विवृत और संवृत, ये होते हैं। ध्वनियों के आभ्यंतर प्रयत्न में यह नहीं आता। कौन सा नहीं आता? उदात्त नहीं आता। ईषत् स्पृष्ट आता है, स्पृष्ट विवृत सब आते हैं। ठीक है, ध्वनियों के बाह्य प्रयत्नों में निम्न में से कौन नहीं आता? नहीं आता संवृत नहीं आता है। अनुदात, उदात, स्वृत ये आते हैं, ये संवृत आता है कौन सी में? आंतरिक में, यानी अभ्यंतर में आता है।
देखिए ये 200 क्वेश्चन अभी हमारे समाप्त होने वाले हैं, तो आप सभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए जिसने नहीं किया है अब तक, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो आपके लिए और भी आने वाली हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी, ठीक है। तो ऐसे ही आगे आगे भी वीडियो देखते रहिए और आगे अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। लाइक करना नहीं भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा इस वीडियो को, ठीक है। तो चलिए इस, इसको हम कंटिन्यू रखते हैं। उदात्त अनुदात्त स्वरित किसके भेद हैं? तो किसके भेद हैं? ये हैं स्वर के भेद हैं। अगला प्रश्न हमारा है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? भाषा की सबसे छोटी इकाई है स्वनिम, ठीक है, स्वनिम है। अगला प्रश्न हमारा है, ध्वनि विज्ञान की विवेचना किस, किन ग्रंथों में मिलती है? ध्वनि विज्ञान की विवेचना मिलती है शिक्षा ग्रंथ में, ठीक है। पद विज्ञान की विवेचना शिक्षा संस्कृत के किन ग्रंथों में मिलती है? ये मिलती है व्याकरण में। देखिए पद विज्ञान की विवेचना व्याकरण में, ध्वनि विज्ञान की विवेचना शिक्षा ग्रंथों में मिलती है। वाक्य विज्ञान की विवेचना मिलती है किसमें? ये मिलती है मीमांसा में। अर्थ विज्ञान का विश्लेषण किस ग्रंथ में मिलता है? ये मिलता है निरुक्त में। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, भाषा उत्पत्ति में रणन सिद्धांत कौन मानता है? ये मानता है कौन? प्लेटो। भाषा उत्पत्ति में धातु सिद्धांत कौन मानता है? धातु सिद्धांत मानता है मैक्स मूलर, ठीक है। भाषा उत्पत्ति में धातु के सिद्धांत को मैक्स मूलर मानते हैं। केंतुम शतम वर्ग में विभक्त भाषा परिवार कौन सा है? भाषा परिवार है भारोपीय भाषा परिवार केंतुम वर्ग में, ठीक है। ललित विस्तर में कितनी लिपियों का उल्लेख किया गया है? देखिए ललित विस्तर जो ग्रंथ है उसमें कितने लिपियों का उल्लेख किया गया है? चौसठ लिपियों का। अरबी लिपि में कितने अक्षर हैं? अरबी लिपि में है अट्ठाईस अक्षर, ठीक है, अट्ठाईस अक्षर हैं। रोमन लिपि में अक्षर हैं कितने? छब्बीस। पाणिनि ने कितने वर्ण स्वीकार किए हैं? कितने वर्ण स्वीकार किए हैं? चौंसठ वर्ण। अगला प्रश्न हमारा है, प्रोफेसर ब्लूलर, एक मिनट, प्रोफेसर ब्लूलर ब्राह्मी में कितने अक्षर स्वीकार करते हैं? तो ब्राह्मी में करते हैं फोर्टी वन यानी इकतालीस, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, खरोष्ठी लिपि का लेख कहाँ मिलता है? खरोष्ठी लिपि का लेख मिलता है मनसेरा में, ठीक है। और ये खरोष्ठी लिपि लिखी जाती है दाएं से बाएं, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, भारत की लिपियां किस लिपि से विकसित हुई हैं? भारत की लिपियां किस लि ये हुई हैं ब्राह्मी लिपि से विकसित हुई हैं, ठीक है। और ये लिखी जाती हैं बाएं से दाएं।
ये दाएं से बाएं से ब्राह्मी लिपि लिखी जाती है, बाएं से दाएं, ब से ब्राह्मी, ब से बाएं से दाएं, ठीक है, ऐसे कर सकते हैं। और खरोष्ठी लिपि दाएं से बाएं। तो हमारे ये जो कितने क्वेश्चन हो गए टोटल 406 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं हमने, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेंगी आगे भी, और डी ट्रिपल एस की, डी ट्रिपल एस बी की ऐसी ही तैयारी करते रहेंगे हम। तो ऐसे ही वीडियो में आगे भी बने रहें आप सब। तो धन्यवाद आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए, आप सभी का thank you so much.